Hello my dear friends, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप अपने परिवार में बहुत ही खुश होंगे और स्वस्थ जीवन बिता रहे होंगे। मेरे इस channel easy life with Reena में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये ब्लॉग मेरी डेली रूटीन की लाइफ पर आधारित है कि जैसे मैं सुबह तीन बज के तीस मिनट पर उठ जाती हूँ, उठकर सुबह का नाश्ता और दोपहर का खाना रेडी करती हूँ, उसके बाद फिर मैं जिम जाती हूँ, वहाँ से आकर घर की क्लीनिंग डस्टिंग करती हूँ, इसके बाद फिर मैं रेडी होकर जॉब पर जाती हूँ। जब जॉब से वापस आती हूँ फिर घर की take care, cleaning, skin care, घर का जो छोटा मोटा और काम है वो करना। और इस ब्लॉग में तो मैंने पहले तो मक्खन निकाला, मक्खन से फिर घी बनाया, क्योंकि नेक्स्ट डे मुझे मटर पनीर की सब्ज़ी बनानी थी तो पनीर भी रेडी किया। फिर उसके बाद डिनर रेडी किया, दाल चावल चपाती बनाई, फिर सुबह की प्रेपरेशन करी। ये सारा कुछ इस ब्लॉग में मैंने शेयर किया हुआ है। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। तो जी ब्लॉग की शुरुआत करते हैं हम घड़ी के समय पर हो रहे हैं तीन बज के तीस मिनट। ये घड़ी मैंने पाँच से सात मिनट आगे रखी हुई है। तो जी मैंने बनाने हैं ब्रेकफास्ट के लिए आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी और लंच के लिए राजमा की सब्ज़ी। तो इसके लिए मैं राजमा को मैंने एक कटोरी राजमा को रात को ही धुल के इसको भिगो के रख दिया था। तो अभी सबसे पहले राजमा को कुकर में चढ़ा के बॉयल होने दूंगी। शिमला मिर्च मैंने रात को ही धुल के इसको कट करके फ्रिज में रख दिया था। तो बाकी चीज़ें भी जैसे कि प्याज और लहसुन, ये चीज़ें भी मैंने रात को ही इनको छील के धो करके रख दिया था। काटने का काम मैं सुबह करती हूँ, ये छोटे-मोटे काम जो ख़राब नहीं होते हैं तो ये सुबह करती हूँ। तो अब मैं चढ़ाने लगी हूँ गैस पर राजमा। तो उसके बाद मैं करूँगी ब्रश और अपना मॉर्निंग वाटर पीऊँगी। तो राजमा के लिए यहाँ पर मैं एक टीस्पून यहाँ पर नमक ऐड कर दूँगी, इसको बॉयल होने के लिए रख दूँगी गैस पर। तो अब करने लगी हूँ ब्रश। कई लोग कहते हैं कि जी आप सुबह पहले मॉर्निंग वाटर पिएं उसके बाद ब्रश करें। एक दो बार मैंने ट्राई किया था लेकिन मुझे थोड़ा सा ना ऑकवर्ड सा लगा था, उबकाई सी आने लगी थी। तो मेरी हैबिट वही बनी हुई है कि सुबह उठकर अच्छे से ब्रश करना, फिर अच्छे से फेस वॉश करना, उससे मुझे फ्रेशनेस फील होती है। तो आज मैंने पीना है लेमन हनी वाटर। तो इसके लिए मैं हाफ लेमन को कप में स्क्वीज़ कर रही हूँ और इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ चम्मच हनी। बस उसके ऊपर डाल दूँगी गर्म पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और थोड़ी देर तक, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म पानी भी नहीं पीती हूँ क्योंकि उससे आपका गला ख़राब होने का ज़्यादा डर रहता है। जब पीने वाला हो जाता है ना तो सिप सिप करके इसको पी लेती हूँ। प्याज और लहसुन मैंने आपको बता ही दिया कि मैंने इसको रात को ही छील कर धो करके रख दिया था। तो बस यहाँ पर काटने का काम था। तो यहाँ पर मैं तीन से चार प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, इसको बोरोसिल के चॉपर में डाल के इसको चॉपिंग कर लूँगी। एक विसल राजमा के कुकर में आ चुकी है। तो साथ ही साथ आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी के लिए भी तड़के को कट कर लूँगी। तो कई लोग कहते हैं कि आप सारा कुछ मसाला मतलब कि जो तड़का है उसको इकट्ठा ही ग्राइंडर जार में डाल दें। तो मैं उनको बता दूँ कि जो सूखी सब्जियाँ होती हैं उनको मैं चॉपर में चॉप नहीं करती हूँ, उनको हाथ से ही ऐसे ही प्याज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन को कट करती हूँ। जो चीज़ें ग्रेवी वाली होती हैं सिर्फ उन्हीं को ही बारीक चॉप करती हूँ, और वो भी ये जो बोरोसिल का इलेक्ट्रिक चॉपर है ना, वो इतना ज़्यादा महीन नहीं पीसता, भी ऐसे नहीं कि पेस्ट बन जाए, बहुत अच्छी सी क्रंची क्रंचीपन ही रहता है। तो इसीलिए मैं इसको हाथ से कट करती हूँ सूखी सब्जियों के लिए, और जो ग्रेवी वाली सब्जियाँ उसको चॉपर में डाल के उसकी अच्छे से बारीक बारीक चॉपिंग कर लेती हूँ। तो क्योंकि राजमा को मैंने चढ़ा दिया था, यहाँ मैंने चिमनी भी कर ली ऑन, तो राजमा का कुकर मैंने बीच वाले चूल्हे में रख दिया। तो थर्ड चूल्हे पर कढ़ाई चढ़ा दी आलू शिमला मिर्च की सब्जी के लिए, और इस चूल्हे पर चढ़ा दिए हांडी ताकि राजमा में तड़का भी लग जाए। तो क्योंकि शिमला मिर्च मैंने बताया आपको, मैंने रात को इसको धुल करके कट करके रख दिया था। आलू नहीं छीलती हूँ तो आलू सुबह ही छीलती हूँ और काटती भी हूँ। आलू को छील लूँगी, उसके बाद धो लूँगी, धोने के बाद कट कर लूँगी। कट करने के बाद एक बार फिर पानी से उसको निकालती हूँ ताकि उसका सारा स्टार्च बाहर निकल जाए। तो दोनों तरफ से तीनों ही चूल्हे मेरे अच्छे से चल रहे हैं, और जो लेना चाहते हैं लोग, मैं उनको सजेस्ट करूँ कि आप तीन चूल्हों वाला ही बर्नर लें, बहुत अच्छे से यूटिलाइज होता है। तो उसी में मैंने डाल दिया था प्याज, अदरक, हरी मिर्च, साथ ही साथ अपनी जो पावर ड्रिंक है एक्सरसाइज करने के लिए ब्लैक कॉफ़ी, उसको भी मैंने बना लिया है। कुछ नहीं करती उसके लिए, एक पाउच कॉफ़ी का लेती हूँ और उसमें डाल देती हूँ गर्म पानी। जब थोड़ा सा पीने लायक हो जाएगा तब उसको पी लूँगी। और यहाँ पर आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी के लिए तड़का लगा रही हूँ। कुछ नहीं है, सिंपल सी है सब्ज़ी बनाती हूँ। तो मैंने बताया हुआ है आपको, ज़्यादा मसाले तेल वाला खाना हम डेली रूटीन में नहीं बनाते हैं। इसमें मैंने डाला है जी हल्दी, नमक और थोड़ा सा गरम मसाला। कई बार तो गरम मसाला भी नहीं डालती, सिर्फ धनिया पाउडर ही डाल देती हूँ। और दूसरी तरफ हांडी में तड़का लग रहा है राजमा के लिए, तो उसके लिए मुझे ग्रेवी बनानी है थिक वाली, तो इसके लिए इसको मैं टमाटरों को चॉपर में डाल के इसकी अच्छे से चॉपिंग कर लूँगी। टमाटर तो बिल्कुल ही प्यूरी सी बन जाती है, प्याज, अदरक, हरी मिर्च तो अच्छे से चॉपिंग हो जाते हैं ना, बारीक वाला कट हो जाता है, लेकिन जो टमाटर होते हैं बहुत प्यूरी सी बन जाती है, पेस्ट सी बन जाती है। तो साथ ही साथ चीज़ों को मैं रखती भी जा कि मुझे इसके लिए अलग से टाइम ना निकालना पड़े किचन को क्लीनिंग करने के लिए, सेट करने के लिए। तो किसी ने मुझसे ना मैसेज किया था कि आपको कौन कहता है आधी रात को उठने के लिए, तो उसको बता दूँ डियर कि मुझे कोई नहीं कहता उठने के लिए। मुझे, मैंने पहली वीडियो में बताया था, मुझे एक्सरसाइज करनी है, मतलब किसी न किसी फिज़िकल एक्टिविटी का हिस्सा बनना है। तो इसीलिए मुझे अपना डेली रूटीन, जो मेरी फैमिली, जॉब, बच्चे हैं, वो भी मुझे नहीं अपसेट करना।
ये मैंने अपने लिए टाइम निकाला है तो मैंने उसके लिए सेक्रीफाइस किया है। तो सेक्रीफाइस इतना बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, देखा जाए सारे कामों को प्रायोरिटी वाइज आप अपने टाइम फ्रेम में लेकर आए ना तो सभी कुछ मैनेज हो सकता है। तो उसका मैं कॉम्पनसेट करती हूँ। जब मैं जॉब से घर आती हूँ तो आकर मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर लेती हूँ, उससे मैं फ्रेशनेस फील करती हूँ। यहाँ राजमा के लिए तड़का जो लगा रही हूँ उसमें मैंने डाली है हल्दी, देगी मिर्च, ये तीखापन नहीं लेकर आती, सिर्फ कलर के लिए। और इसमें ऐड करूँगी दो टीस्पून राजमा मसाला। धनिया पाउडर भी इसमें ऐड नहीं करूँगी। जो भी डिब्बा बंद जो मसाले होते हैं ना उसमें धनिया पाउडर ऑलरेडी ऐड किया होता है, तो वो भी नहीं ऐड करूँगी। थोड़ा सा पानी डाल के उसकी अच्छे से भुनाई करूँगी। कोई भी सब्जी हो, अगर ग्रेवी वाली हो, अगर उसके तड़के की अच्छे से भुनाई की हो ना, तो सब्जियाँ बहुत अच्छी बनती हैं। तो सब्जी को तड़का लग गया था, अब मुझे आटा गूँथना है क्योंकि बच्चों की छुट्टियाँ चल रही हैं, बच्चों के एग्ज़ाम ओवर हो गए हैं तो घर पर ही हैं, तो इसीलिए सुबह के लिए ब्रेकफास्ट के लिए आटा मुझे गूँथना है। तो दोपहर के लिए सिस्टर अपने आप गूँथ लेगी, तो कोई लंच तो लेके जाएगा नहीं, हम बड़े लोग ही हैं, मैं जाऊंगी, मेरे हस्बैंड जाएंगे और देवर जी जाएंगे, बस तीनों के ही टिफ़िन पैक हो गए, तो इतना सा आटा हो जाएगा। ताज़ा ताज़ा आटा ही हम रोटी बनाते हैं, ज़्यादा उसको इकट्ठा गूँथ के नहीं रख लेते हैं। तो जो सूखी सब्जियां होती हैं वो कुक होने में बहुत थोड़ा टाइम लेती हैं, तो इसलिए सब्जी मेरी हो गई रेडी। और यहाँ पर ऑलमोस्ट राजमा की सब्जी के लिए भी तड़का रेडी हो गया है। तो तड़का जी मेरा हो गया रेडी, राजमा भी मेरे बन गए थे। तब इसमें मैं सारा मसाला ऐड कर दूंगी, थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूंगी और इसको दो से चार बॉयल आने तक राजमा को पकाऊंगी। उसके बाद फिर मैं जाऊंगी जिम के लिए रेडी होने के लिए। कपड़े तो मैं रात को ही निकाल देती हूँ, शूज़ वगैरह मेरे बाहर वाले शू रैक में पड़े होते हैं। मैं हो गई रेडी जिम के लिए और यहाँ पर पी रही हूँ। हाफ तो मैंने ब्लैक कॉफ़ी पहले पी ली थी और थोड़ी सी रह गई, इसको पीकर उसके बाद जाती हूँ जिम। अच्छा जी, जो कहते हैं कि एक्सरसाइज, एक्सरसाइज से सिर्फ आपका स्वास्थ्य ही आपका अच्छा नहीं होता, बल्कि आप मेंटली भी स्ट्रांग होते हो। जो भी आपको क्रेविंग होती है ना बार बार मीठे की, नमकीन की, वो भी कम हो जाती है। आपकी नींद बहुत अच्छी होने लग जाती है क्योंकि आप फिज़िकली फिट होने लग जाते हो। जो भी आपकी लाइफ में जो स्ट्रेस है वो भी रिड्यूस होने लग जाता है। जो आपके मसल्स हैं वो बहुत अच्छे से वर्क करने लग जाते हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ बाहरी रूप से ही फिट हो रहे हैं, हम मेंटली इंटरनली बहुत अच्छे से स्ट्रांग हो जाते हैं। तो इसीलिए मैं कहती हूँ चाहे आप घर पर कोई ना कोई एक्सरसाइज करें या फिर कोई लंबी वॉक पर चले जाएं या फिर कोई जिम ज्वाइन कर ले, जैसे भी आपको सूटेबल लगता है आप अपने लाइफ शेड्यूल में एक्सरसाइज को ज़रूर हिस्सा बनाएं। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ किसी को दिखाने के लिए अपने आप को फिट कर रहे हैं, ये अपने आप के लिए फिट हो रहे हैं। इससे आप मेंटली इंटरनली बहुत अच्छे से फिट हो जाते हो।
जिम से आने के बाद यहाँ आज दो दिन से बारिश हो रही है, तो जो मेरे घर के बाहर बेलें लगी हैं ना, वो भी गिर गई थी, तो वही मैं आपको दिखा रही हूँ। तो जैकेट पहन के जाती हूँ क्योंकि मौसम दोबारा ठंडा हो गया है, लगभग सारे ही नॉर्थ इंडिया में बारिश हो रही है। तो अब मैं जा रही हूँ अंदर, आपको दिखाती हूँ कि कितना टाइम हो गया है कि जिम से कितने बजे मैं वापस आती हूँ। ये सेवन टेन हो गए हैं, दस मिनट लेट हूँ। वैसे मैं सेवन ओ क्लॉक राइट टाइम पे घर पे होती हूँ। तो हमारे घर ठाकुर जी भी हैं, तो मेरी सिस्टर नहा धोकर यहाँ पर कान्हा जी को स्नान करवा रही हैं। उसके बाद पूजा करेंगी, फिर कान्हा जी को भोग लगाएंगी। अब जी मैं चली हूँ अपना लंच बैग पैक करने के लिए। बच्चों ने तो स्कूल जाना नहीं है, तो यहाँ पर अपना ही लंच बैग पैक कर रही हूँ। दही, दूध, सब्जी और फ्रूट्स या सैलड। हस्बैंड और देवर का टिफ़िन वो फुल वाला है, तो जब चपातियाँ बनेंगी, जब सिस्टर मेरी बनाएगी तभी ही वो पैक होगा। तो मैं तो अलग-अलग से डब्बियाँ लेके जाती हूँ, तो ऐसे ही फिर इसको पैक कर लेती हूँ। और फ्रूट्स और सैलड मैं रोज़ ही लेके जाती हूँ क्योंकि इनमें फ़ाइबर बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, आपके टमी फिलर का काम करता है, काफ़ी देर तक आपका पेट भरा रहता है और डाइजेशन में हेल्प करता है। और यहाँ पर मेरी सिस्टर यहाँ पे पूजा कर रही हैं, तो वो क्योंकि वॉक करने जाती हैं, पास में ही हमारे पार्क है, वहाँ से वॉक करके एक्सरसाइज अभी वो नहीं कर सकती, कुछ मेडिकल इशू हैं, वॉक करके आके नहा कर फिर कान्हा जी को स्नान कराने के बाद फिर वो पूजा करती हैं। और मैंने यो दूध गर्म करके रखा था पीने के लिए, वो पी रही हूँ। और यहाँ आ गई हूँ अपने बेडरूम में, अपना बेडरूम सारा सेट करूँगी। जो कपड़े तह लगा कर रखे थे रात को ऐसे ही पड़े रह गए थे, तो इसको मैंने अलमीरा में सेट नहीं किया था, तो वो रखूँगी। ब्लैंकेट को तह लगाऊंगी। ये जो हस्बैंड लेकर आए थे, पैंट और शर्ट निकाली थी नहाने के बाद पहनने के लिए, वो बाहर रखी तो मैंने उसको हैंगर में हैंग कर दिया। अब बेडशीट को साफ़ करके अच्छे से बिछा के रख दूंगी, क्योंकि जब आऊँ ना जॉब से आकर तब नहीं इतनी शरीर में शक्ति रहती कि और काम करूं। आकर तो मैं रेस्ट करती हूँ, एक घंटा सो जाती हूँ, क्योंकि जल्दी उठ जाती हूँ और एक्सरसाइज भी करनी है, तो फिर आकर मैं एक घंटा रेस्ट करती हूँ, उसके बाद फिर दोबारा काम शुरू कर देती हूँ। तो बेड की बैक है उसको भी क्लीन कर रही हूँ, इतनी ज़्यादा गंदी नहीं थी तो कॉलिन मैंने उठाया नहीं, कपड़े से इसको साफ़ करने लग गई हूँ। और डोर्स भी क्लीन करूँगी, ये विंडो हैं जो इनकी रॉड्स हैं उन पर भी डस्ट पड़ जाती है, जब झाड़ू लगाते हैं तो डस्ट उड़कर इन सारी चीज़ों पर पड़ ही जाती है। तो जो नेट्स होती हैं, जालियाँ होती हैं, उनको मैं हमेशा ही किसी ना किसी पेंट ब्रश से क्लीन करती हूँ। कपड़े से जब करते हैं ना तो वो ढीली हो जाती हैं, तो हमेशा ही हम लोग इनको किसी ना किसी पेंट ब्रश, जो पुराने ब्रश पड़े होते हैं उन्हीं से क्लीनिंग करते हैं, तो इनकी जो डस्ट है ना बहुत अच्छे से साफ़ भी हो जाती है, कपड़े से फिर भी रह ही जाती है। ये मेरे बेडरूम का जो पीछे वाला डोर है, क्योंकि पीछे वाली भी गली लगती है, हमारा गेट पीछे की तरफ भी है, तो उस तरफ से ये रास्ता जाता है, तो उसी को क्लीन कर रही हूँ।
पीछे गली में एक घर भी बन रहा था, तो कंस्ट्रक्शन का सामान बहुत ज़्यादा जैसे रेता बजरी सीमेंट आ रहा था, तो उसके कारण भी वहाँ से डस्ट बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो इसीलिए उसको साफ़ करना भी ज़रूरी हो जाता है। तो बस ये चीज़ें साफ़ हो गई हैं, जो आगे वाला डोर है उसको क्लीन कर दूँगी और उसके बाद फिर मैं करूँगी ड्राइंग रूम को भी क्लीन, क्योंकि ड्राइंग रूम तो हमने डेली ही उसको सेट करना होता है, क्लीन करना होता है, क्योंकि जब भी गेस्ट आते हैं ना तो हम लोग वहीं बिठाते हैं। तो मुझे होता है कि ड्राइंग रूम हमेशा आपका सेट रहना चाहिए, क्लीन रहना चाहिए। तो कई लोगों के ना मुझे मैसेज आ रहे थे कि हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि आप जैसे ही काम करें, लेकिन हमसे हो नहीं रहा। तो डियर, मैं यह सबसे कहूँगी कि संघर्ष ही जीवन है। ऐसा नहीं है कि आप पहले ही प्रयास में किसी काम में सक्सेसफुल हो गए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हो सकता है कि आपके लिए वो एक सूटेबल टाइम नहीं आया जब आपको उस काम में सफलता मिले। इसका मतलब ये नहीं कि उस सफलता के लिए आप योग्य नहीं हो, उसके लिए आपको मेहनत करनी होगी, संघर्ष करना होगा। क्योंकि ज़िंदगी में मेरा मानना है कि कोई गोल होना ही चाहिए किसी भी काम के लिए। ऐसा नहीं कि कोई भी काम इम्पॉसिबल है, कुछ भी नहीं इम्पॉसिबल। कहते हैं कि ज़िंदगी मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है। मतलब कि अगर आपके हौसले बुलंद हों तो जितनी मर्जी अड़चने आए आप उनको मात देकर आगे निकल जाओगे। तो ज़िंदगी तो एक तरह का बहता पानी है, खड़ा पानी तो बदबू देने लग जाता है। ज़िंदगी बहते पानी का नाम है। अगर आप में कुछ कमियाँ हैं, कुछ बारीकियाँ हैं तो उनको ढूंढिए। यहाँ पर पूजा रूम के मैं अंदर इसलिए नहीं जा रही हूँ क्योंकि मुझे पीरियड्स आए थे, तो मैं यहीं से ही माथा टेक रही हूँ। बस हो गया जी मेरा टाइम स्कूल जाने के लिए। दस मिनट की दूरी पर एक्टिवा पर मैं स्कूल पहुँच जाती हूँ। तो मैं ये कह रही थी, अगर आपको लगता है कि मेरी ये मिस्टेक्स हैं, मेरी ये कमियाँ हैं, तो थोड़ा देर उनके बारे में अपने आप का सेल्फ एनालिसिस करें। बस उन कमियों को दूर करें और दोबारा उस पर वर्क करें, तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। लो जी, मैं घर वापस भी आ गई। ये शाम का ब्लॉग है, घर वापसी का। तो अद्विका यहाँ जाली के दरवाजे आगे खड़ी रहती है, देखती रहती कौन आया कौन गया। तो फिर उसके बाद मैंने जी एक घंटा रेस्ट करी, चाय पी और अब होगी तैयार अगले कामों के लिए। आज मैंने डिनर में बनानी है चने की दाल, चपाती और चावल। चने की दाल एक कटोरी दाल को दोनों हाथों से अच्छे अच्छे मसल के चार बार पानी से इसको धो देती हूँ। फिर इसमें दो गिलास पानी ऐड करूँगी, नमक, हल्दी और दो चार बूंदें सरसों के तेल की, और गैस ऑन करके कुकर चढ़ा दूँगी।
और बनाऊँगी यहाँ पर राइस। राइस नॉर्मली हम लोग बासमती टोटा ही खाते हैं। जब कभी बिरयानी, पुलाव बनाना होता है तब ही फुल बासमती वाले खाते हैं। अदरवाइज़ जो डेली रूटीन है यही जो बासमती टोटा है वही खाते हैं। इनको चार बार पानी से अच्छे से धुल के इसको दो गिलास पानी ऐड करके कढ़ाई में चढ़ा दूँगी। ये छोटी सी कढ़ाई मैंने चावल बनाने के लिए लगाई हुई है। इतने से चावल ही मेरी पूरी फैमिली के लिए पर्याप्त हैं। तो मेरे फैमिली मेम्बर के बारे में किसी ने पूछा था, तो यहाँ मैं करने लगी हूँ अपना डेली क्लींजर जो यूज़ करती हूँ। खट्टा दही ले लूँगी एक चम्मच, उसमें थोड़ा सा डालूँगी हल्दी और एलोवेरा जेल। कोई भी तामझाम नहीं करना है, इन तीनों चीज़ों को अच्छे से हाथ पर ही मिक्स कर लेना है। मिक्स करके आपने दो से तीन मिनट तक फेस पर सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है। ये बहुत अच्छा एक क्लींजर है। आप मेरी जो लिपस्टिक भी लगी हुई थी वो भी सारी क्लीन हो गई है। हल्दी जो चेहरे को रंगत निखारने में हेल्प करती है। दही ठंडा होता है, गर्मियाँ आ गई हैं, दाने होने की प्रॉब्लम हो जाती है, तो ये स्किन को हाइड्रेट भी करता है। एलोवेरा जेल जो पोर्स ओपन की प्रॉब्लम होती हैं, बड़े पोर्स की प्रॉब्लम होती है, उनको ये टाइट करता है। तीनों चीज़ों को मिलाकर आपने डेली ही इसको दो से तीन मिनट तक मसाज करनी है। उसके बाद फेस क्लीन कर लेना है। फिर आपने लेना है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल थोड़ा सा ही, तकरीबन हाफ वन फोर्थ चम्मच, और इसमें दो चार बूंदे नींबू की रस की मिला लेनी, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना। मिक्स करके फेस पर अप्लाई कर लेना। ये काम डेली करना है आपने, बहुत अच्छा ये मॉइस्चराइज़र है। उसके बाद मैं बना रही हूँ यहाँ पर पनीर। पनीर के लिए डेढ़ किलो दूध को अच्छे से गर्म कर लिया था। फिर उसमें पहले दो चम्मच ऐड करे थे विनेगर के, नॉर्मल जो सिरका होता है। फिर उसके बाद इसको लगातार ही आपने किसी भी स्पैचुला, किसी कड़छी से इसको चलाते जाना है। जब थोड़ा सा पाँच मिनट के बाद फिर दो चम्मच और ऐड करें। जैसे ही आप दो चम्मच और ऐड करोगे ना, दूध अच्छे से फट जाएगा। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हमारे घर में हफ्ते में दो से तीन बार पनीर बनता ही बनता है, घर का ही बनता है। दूध इकट्ठा हो जाता है दो तीन दिनों का, फिर उसके बाद हम इसको पनीर बना ही लेते हैं, क्योंकि पनीर की कोई ना कोई डिश बनती रहती है, जैसे मसाला पनीर, चीज़ सैंडविच, चना पनीर, चीज़ चिल्ली, तो पनीर की भुर्जी, चीज़ें बनती रहती हैं। राइस मेरे पक गए थे, दाल भी मेरी पक गई थी और दूध यहाँ रख दिया बॉयल होने के लिए। पनीर भी बन चुका था। तो यहाँ पर मैं हांडी में बना रही हूँ चने दाल के लिए तड़के की तैयारी। तो यहाँ पर सिस्टर निकाल रही है मक्खन, तो क्योंकि दो चूल्हे खाली हो गए थे, वो कह रही सिस्टर भी दीदी घी भी बना ही लेते हैं, क्योंकि खाना बनाते बनाते ही हमारा घी भी रेडी हो जाएगा। तो जो पतीला हमने लगाया हुआ है ना, बस इसी को फिक्स रखते हैं, इसी में सारी मलाई इकट्ठी करते जाते हैं। लेकिन जो हमेशा जो दही जमाते हैं ना रोज़ हम, जो ऊपर की मलाई निकल आती है, उस मलाई को हम क्या करते हैं, इस पतीले में डालते जाते हैं। तो इसके लिए मुझे एक्स्ट्रा से कुछ भी दही खट्टा डालने की ज़रूरत नहीं होती है तो बहुत अच्छे से मक्खन निकल आता है। तो कुछ ना कुछ मंदिर में हमारे कान्हा जी के लिए भोग लगा होता है, अद्विका जाती है वहाँ से कुछ ना कुछ उठा लाती है। ये कैंडी थी खा रही, मैं उससे मांग रही हूँ, लेकिन वो भाग रही है कि मुझे नहीं देनी है। जब मैंने इसको मांगा दोबारा से जोर देकर तो मुझे हाथ दिखा रही है कि मेरे हाथ में तो कुछ भी नहीं है। ये इसको पता है कुछ ना कुछ वहाँ भगवान जी के घर में कुछ ना कुछ खाने को मिल ही जाता है, तो वहाँ से चुपके जाके उठा लाती है। तो देखो हाथ ऐसे हिला रही है ना कि मेरे पास तो कुछ है ही नहीं है। तो मक्खन भी हम लोग बोरोसिल ग्राइंडर का जो बड़ा वाला जो जार है ना उसी में निकाल लेते हैं। यहाँ पर मेरा तड़का हो गया था रेडी और मैंने दाल में डाल के थोड़ा सा पानी डाला, एक विसल आने तक दाल को पका लूँगी। तो मक्खन भी निकल आया। तो ये रखा है मक्खन जो कोई खाने के लिए मांगेगा या कान्हा जी को भोग के लिए। तो टाइम हो गया था आठ बज गए, तो सब लोग खाना मांग रहे हैं। तो यहाँ पर मैं शुरू कर रही हूँ चपातियाँ सेकनी। तो जो सब्जी थी आलू शिमला मिर्च की और राजमा की, ये दोनों भी मैंने गर्म कर ली है। बच्चे राजमा ले लेंगे और बड़े लोग आलू शिमला मिर्च की सब्जी। तो बता रही थी कि हमारे घर में कितने मेंबर हैं। चार तो हम बड़े लोग हैं, मैं, मेरे हस्बैंड, मेरी सिस्टर और देवर, और चार हमारे बच्चे, मेरी ट्विन डॉटर्स हैं और छोटी सिस्टर के एक बेटा और बेटी है और एक हमारे डैडी जी हैं। लेकिन डैडी जी अभी गांव गए हुए हैं, तो अभी फ़िलहाल हम लोग आठ जने ही हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा घी भी गर्म कर लूँगी और चपातियाँ सेकनी शुरू कर दूँगी। और हम लोग जो कान्हा जी को भोग लगाते हैं ना, किसी भी कोई भी दाल सब्जी जिसमें लहसुन या प्याज हो उसका भोग कभी नहीं लगाते। जैसे कि दाल बनाई है चने की तो एक कटोरी दाल निकाल लेंगे, उसके बाद ही दाल को फ्राई करेंगे। तो मोस्टली शाम को कान्हा जी को दाल, चावल, चपाती और मक्खन का ही भोग लगाते हैं। तो पहली चपाती कान्हा जी को भोग के लिए, और हमेशा ही हमारा अनिकेत ही लेके जाता है भोग लगाने के लिए। अभी वो आएगा वही भोग लगाएगा। तो ये देखिए वो जा रहा है, बहुत अच्छे से ठाकुर जी को भोग भी लगाता है आराम से। ये देखिए आप बहुत अच्छे से, ये देखिए प्यार से खिलाता भी है। तो उसके बाद फिर बच्चों की थालियाँ निकलती हैं, बच्चे अपने आप ही खाना ले लेते हैं। यहाँ दाल, राजमा, चपाती और चावल। तो बच्चे कह रहे हैं, किसी ने कहा जी मक्खन लेना है, अनिकेत तो मक्खन ही खाएगा, वो सब्जियों में दालों मक्खन ही डलवाएगा। एक चूल्हा मेरा खाली था तो वहाँ वहाँ पर मैंने घी भी बनाना शुरू कर दिया, मक्खन की कढ़ाई चढ़ा दी थी तो घी भी रेडी हो गया। जब झाग निकले, फोम बन जाए तो घी हमारा रेडी है। उसके बाद मैंने खाना खाया। अब हमारी तैयारी होगी सुबह के लिए। सुबह पनीर तो मैंने पहले निकाल लिया था, मटर मैंने अभी छील ली है, तो मटर पनीर की सब्जी बनाऊंगी और बनाऊंगी फ्रांस बीन्स। फ्रांस बीन्स इसमें आलू भी ऐड करूंगी। ये सब्जी देख लेंगे जिसने ब्रेकफास्ट में कौन सी सब्जी खानी है।
क्योंकि ज़्यादातर तो जो बड़े लोग हैं वो सूखी सब्ज़ी और दही सुबह खाते हैं और जो ग्रेवी वाली सब्ज़ी है वो लंच में लेके जाते हैं। तो यहाँ पर मैं फ्रांस बीन की जो डंठल सी होती है किनारे किनारे उसको काट कर दूँगी। काटने के बाद उनको फ्रांस बीन को अच्छे से धुलूँगी, धुल के फिर उनको कट करके फ्रिज में रख दूँगी। इसके अलावा तड़के के लिए जो प्याज, लहसुन, अदरक लगता है उसको भी मैं छिल के धो करके उसको ढक देती हूँ सुबह के लिए। काटने का काम सुबह होता है। तो ये छोटे-मोटे काम जो मतलब हो सकते हैं रात को, वो सारे ही रात को करके फिर ही सोती हूँ। और उसके बाद मैं जाऊँगी अपनी ड्रेस को प्रेस करने के लिए, क्योंकि मैंने बताया ना कि क्या पहनना है, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है और सुबह तो हमारे पास टाइम होता ही नहीं है, सुबह तो बहुत ज़्यादा टाइम कीमती होता है। तो सुबह ही मैं अपनी कोई भी ड्रेस प्रेस कर लेती हूँ, क्योंकि बच्चों ने जाना नहीं, किसी की कोई यूनिफॉर्म प्रेस नहीं होनी है, हस्बैंड अपने कपड़े प्रेस कर लेते हैं, वो जैसे उनको ठीक लगता है, कभी रात को कर लेते हैं, कभी पूरे हफ्ते का प्रेस करके रख लेते हैं, या फिर कभी वो सुबह कर लेते हैं। तो वो अपने आप ही कर लेते हैं, देवर जी भी अपने आप ही कर लेते हैं। तो मुझे अपने ही कपड़े प्रेस करने होते हैं, वो मैं अपना देख लेती हूँ कब मुझे टाइम लगता है, रात को लगता है रात को कर लेती हूँ, या ऐसे छुट्टी वाला टाइम मिला छुट्टी वाला कर लेती हूँ। लेकिन अब मुझे टाइम बहुत कम मिलता है, क्योंकि यूट्यूब वीडियोस की एडिटिंग बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। इतना तो टाइम वीडियो शूट करने में नहीं लगता जितना कि मुझे वीडियो एडिट करने में लगता है। उसके बाद नाइट सूट पहनूंगी, बच्चों से बातें करूंगी, फिर मैं सो जाऊंगी। बाय।